Ready students, Dictation 5 Seconds बार स्टार्ट होगी वे है एक प्रक्तिशिल सम्रित्र एवं शक्ति शाली राष्ट्र के रूप में अपनी शम्ता से उपर उठकर आने वाले वर्षों में सब्यता के शीखर तक विश्व का नित्रतव करें सच मुझ यह है हमारे सब्तंतर का संगरश में महानेताओं का स्वपंथा परिकल्पना थी भारत की सब्तंतरता में उन्होंने मानव जाती के लिए एक नई आशा देखी थी मुझे नेता जी सुभास चंद्र बोस जिनकी हम इस वर्ष जनम शताबदी मना रहे हैं के प्रेरक्षब यार आ रहे हैं आजार हिंद रेडियो पर अपने प्रसारण में 19 फरवरी 1942 को नेता जी ने कहा था हिंदोस्तान की मुक्ति से एशिया और विशव मानव उद्दार के बड़े लक्षे की ओर बड़ेंगे बारत जिसका इतिहास हजारों वर्षों का है उसके नागरिकों को यहें पचास वर्ष का समय शायद अधिक ने लगे हम नागरिक आजादी के बारत की उनती पर गरव करें तो यहें उप्यूक्त ही होगा यहें बे विचब कहा जा सकता है कि प्राद्मिक वीत्य एवं त्रीत्य सभी छेत्रों में भोस प्रकती एवं सकारात्मर उपलग्दियां प्रप हुई है हमारे देश ने संग्य प्रणाली के अंतरगर संसदिय शाशन पदती से काम करने का करीब पांच दश्कों का अनुबवप्र किया है दयनिय, गरिभी, भुकमरी, बिमारियां तथा अज्यानता से अनेग लोग पिडित हैं हमारी नीती और कारे करम की उप्यूद और प्रभावशाली पर प्रशन चिहन लगाती है कमजोगरवरत के लोगों और मनला के विरुद, अपराद हिंसा तथा धंक्यों जैसी कारवाही एमं संतावादी समाज बनाने के हमारे दावों को चुनोती देती है विकास के लाप का प्रयाप्त भाग हमारी बढ़ती हुई जंक्संक्या विशाल देश में सम्मान वित्रण के कारे में अंतर निहित जटिलता के कारण निरस्त हो सकता है साथ दश्कों से भी अरे पहले महात्मा गांदी ने हमें साथ समाजी सावधान किया था सन 1925 में यंग इंडिया में लिखते हुए बाकु ने सिदान विहीन, राजनीती, श्रम विहीन, संपत्ती, विवेक विहीन, भोग विलास, चरित्र विहीन, शिक्षा, नतिक्ता विहीन, व्यवार, मानुयता विहीन, विज्ञान अउत्या, विहीन, भूजा में साथ पापों पर उंगली उठाई थी जाती वाद, संपर्दैता वाद, ओ जिनका ब्रस्टाचार और अपरादों के साथ ग्रिणिक एवं खतरनार गठ बंदन हैं, स्पष्ट रूप से सीदे सीदे नकारा जाना चाहे हमारी लोगतांतरिक सरकार एवं विकास की संस्थाईं, संसर्थ, न्याय पालिका, कारें पालिका, लोग सेवाईं, आउर प्रेस उतनी ही प्रभावशील होगी, जितनी की इनके कारे के जिम्मेदार लोग चाहेंगे अपनी संस्थाऊं का पतन से बचाने, उनहीं शक्ति शाली बनाने, तथा उनहीं लोगों की अकांख्षाऊं के अनुरूप, अधिक उत्तरदाई, एवं सक्षम बनाने के लिए, हमें कुन में राष्ट्र, बक्ति का उत्साहा, प्रतिबदता, समर्पन, निष्टा और नीश्वार्थ सेवा की बावना लानी होगी, जो हमारे समतंतरता संदरश की भावना लानी होगी, जो हमारे समतंतरता संदरश की भावना लगी है, इस पुन्या बिला पर हम अपने राष्ट्रे संकलब को दोबराए, अपनी मात्र भूमी के लिए स्व्यम को स्मर्पित करने की पर्दिज्या करे, भाईयों और बहनों देश वासियों विवेक हमारा मारत प्रशस्त करे पते नागरी ज्यानवान हो और बहन अपने पडोसी का मित्र बने भारत गौरफ शाली बने शिरीमान प्रशान छित्र के देशों में मानव अधिकारों की स्किती में कोई सुधार हुआ है या नहीं यह इस बार पर निर्बर करता है कि आप इन अधिकारों को किस तरह प्रभाशित करते हैं वास्ता में देखा जाए तो केवल नागरिक राजनितिक अधिकारों को ही मानव अधिकार नहीं कहा जा सकता उनमें समाजिक सांस्कृतिक और आर्थिक अधिकार भी शामिर हो जाती हैं अंतर वास्त्रिय अधिकार प्रस्ता में इसका यही आतार सविकार किया गया है लेकिन दिक्कत यह है कि प्रशान माहसागर तट्ये जापान कथा दक्षिन कोरिया से लेकर दक्षिन एशिया के फिलिपिन्स तक के देश सहीर विशव के अधिकांश देशों में मानव अधिकार को इस नजर से नहीं देखा जाता मानव अधिकार को केवल नागरिक तखा राज नितिक अधिकारों तक ही सीमित करने का यह संकुचित द्रश्टी कोन परश्चिन के उस चिंतन से प्रभावित है जो वरतमान में सभी छेत्रों के मुख्य धारा के चिंतन पर हावी हो गया है इसलिए एशिया प्रशान छेत्र के मानव अधिकार कर्मियों और जिंतकों के सामने सबसे बड़ी चुनोती यही है कि वे अपनी तीखी बोदिक्ता सोमय दलिलों के माद्यम से उन्हें इसका खंडन करना चाहिए यदि हम अधिकारों के बारे में व्यापक द्रश्टी कोन अपनाई और पूरे चिंतर पर समगर रूप से नजर डाली तो हमें मानना पड़ेगा कि परते वरत में काफी सुधार हुआ है आर्थिक सामाजिक अधिकारों के छिंतरों में उलेखनिय उपलब्दियां दर्ज हुई है और यहां की अबादी के काफी बड़े हिसे को खादय, रोजगार, शिक्षा और स्वास्ते परिचर्चा के बुनियादी अधिकार प्राप्त हो गए है इस लिहास से चीन जो की अपना 120 करोड की अबादी का उदर पोशन कर पा रहा है उसको सबसे बड़ी उपलब्दी माना जा सकता है आर्थिक सम्रेदी से आने से मलेशिया, ताइवान, कोरिया और थाइलेंड में जिस समय मत्यम बरक शक्ति शाली हुआ विराम झाली हुआ है